आठवीं बोर्ड परीक्षा 2024 28 मार्च 2024 को जो आपके इंग्लिश का पेपर होने वाला है उसके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपका जो 2019 का पेपर हुआ था वो देखने वाले हैं कि आपका 2019 का पेपर कैसा आया था। और इंग्लिश में जो pattern same to same pattern आता है, same to same question pattern आता है, केवल आपके जो क्वेश्चन चेंज होते हैं, जैसे प्लूरल कौन कौन से आते हैं, आपके ऑपोजिट कौन से आते हैं, वन वर्ड कौन से आते हैं, एप्लीकेशन आपकी कौन सी आती है, इसके अलावा आपके स्टोरी है, पैराग्राफ है, पैराग्राफ को पैसेज को कैसे सोल्व करना है और आपके रोड सेफ्टी के क्वेश्चन कैसे आते हैं, ये सेम टू सेम क्वेश्चन है जो बार बार जो रिपीट होते हैं। तो ये वीडियो आप शुरू से अंत तक देख लेना और इसमें आपको ये पता चलेगा कि आपका जो 2024 का पेपर है वो कैसे आने वाला है। और आप इस पेपर को देख के अनुमान लगाएंगे कि आप इस पेपर को देख के तो 2024 का पेपर बहुत ही आसानी से कर सकेंगे, क्योंकि इतना आसान ये पेपर है कि आप जो इतनी शानदार अगर तैयारी है आपके, तो आप इस पेपर में 80 में से 80 नंबर जो आराम से प्राप्त कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा पेपर है। और इसके बाद में 2019 के अलावा मैं आपके 2016 का, 17 का, 18 का, 2020 का, 2021 का सभी पेपर यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ, तो आप उन पेपर को भी ज़रूर देख लेना। और सारे पेपर की पीडीएफ आपको ऐप के ऊपर मिल जाएगी, ऐप को डाउनलोड कर लेना या फिर आप व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लेना, व्हाट्सअप ग्रुप के ऊपर भी इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आइए अब हम आपके 2019 का पेपर देख लेते हैं। अगर आपने वीडियो शुरू से अंत तक देखा है तो निश्चित रूप से आपको बहुत ज़्यादा फायदा इससे होगा। 2019 में जो पेपर है वो अलग आता था, ठीक है, 2019 का पेपर अलग आता था क्योंकि और इसके आंसर है जो आपको अलग कॉपी में लिखने पड़ते थे, लेकिन इस बार आपके जो आंसर है वो आपको पेपर में ही लिखने होंगे, तो पेपर आपको वापस है जो परीक्षा से नहीं मिलेगा। तो देख लेते हैं आपका ये पूरा पेपर है ये 2019 वाला। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये पार्ट वन का है। अब सेम टू सेम वैसे ही क्वेश्चन पहले भी आते थे जैसे कि अभी आपके 2024 में आएंगे कि is this feast of a prime minister. इसमें आपको फिस्ट का मतलब बताना कि फिस्ट का मतलब क्या होता है, है फिस्ट का मतलब क्या होता है, मील होता है, स्लीप होता है, किंगडम होता है या थिंग होता है। फिस्ट का मतलब होता है भोजन, क्या होता है, भोजन होता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके भोजन से संबंधित और कौन सा इसमें, मील है, किंगडम है, स्लीप है या फिर थिंग है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके मील। मील जो होता है उसको भोजन ही कहा जाता है। ये दोनों है जो सेम है, इसका मतलब और इसका मतलब दोनों सेम ही है। और एक ऐसा क्वेश्चन आपके फिक्स पूछा जाएगा जिसका जो सेम मीनिंग आपसे पूछा जाएगा। Next, less than 3% of all of water of on earth is fresh water, most of was, most of was इसमें आ जाएगा आपके वॉज आ जाएगा। नेक्स्ट आपकी which is which of the following is not related to a hospital. ये तो 100% पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन तो आपके आएगा आएगा। इसमें से आपके हॉस्पिटल की जगह पे स्कूल आ सकता है, स्कूल की जगह आपके बैंक आ सकता है, बैंक की जगह पे आपके मोबाइल आ सकता है, कंप्यूटर आ सकता है, ठीक है। तो ये तो आपके कोई जू आ सकता है, जेड डबल ओ जू आ सकता है, तो विलेज आ सकता है, ठीक है। ये तो आपके फिक्स पूछा ही जाएगा कि इसमें से कौन सा जिससे संबंधित नहीं है। तो आपसे इससे संबंधित हॉस्पिटल से संबंधित कौन कौन सा है वो देख लेना है। हॉस्पिटल से संबंधित डॉक्टर होते हैं, बिल्कुल होते हैं डॉक्टर, नर्स, नर्स भी होते हैं, पेशेंट, पेशेंट भी होते हैं, और शॉपकीपर, शॉपकीपर जो होते हैं वो हॉस्पिटल के संबंधित नहीं है, मतलब ये बाकी सभी तो आपके हॉस्पिटल से संबंधित हैं, और ये जो शॉपकीपर है दुकानदार, ये आपके हॉस्पिटल से संबंधित नहीं है। ऐसा नहीं कि दुकान, दुकानें होती है हॉस्पिटल में इसलिए ये भी होगा, नहीं, हॉस्पिटल से संबंधित डॉक्टर होते हैं, पेशेंट होते हैं और नर्स होते हैं, ये ज़्यादा क्लोज है इसके हॉस्पिटल के। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके option number D shopkeeper. Shopkeeper का मतलब होता है दुकानदार। अच्छा, इसमें आपके एक वन वर्ड भी बन सकता है कि a person who, uh, treat a patient, एक व्यक्ति जो पेशेंट मरीजों का इलाज करता है तो उसका डी दे देंगे और उसका जो क्या हो जाएगा आपके डॉक्टर हो जाएगा। ए पर्सन हु, एक व्यक्ति जिसका जो, अ, इलाज किया जाता है, जिसका डॉक्टर इलाज करता है, इसको पी दे देंगे तो फिर आपके हो जाएगा पेशेंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों आपको याद रखना है, ट्रीटमेंट से संबंधित आए डॉक्टर या आपके पेशेंट, तो ये वाला याद रखना है। ये यूँ भी आ सकते हैं, a palace where, uh, treat patient, एक स्थान जहाँ पे जो मरीजों का इलाज किया जाता है और वहाँ पर आपको दे देंगे एच, फिर आप बता देना कमेंट करके। ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, एक स्थान जहाँ पर मरीजों का इलाज किया जाता है और पहला स्थान अक्षर आपके एच दे रखा है, क्या होगा इसका उत्तर कमेंट करके बताना। उत्तर आपका इन चारों में से ही इस पूरे इस, अ, जो दे रखा है तीसरे क्वेश्चन, इसी में से आपका आंसर है। नेक्स्ट है wastage water should be avoided as far as possible, तो ये हो जाएगा आपके वेस्टेज ऑफ, तो इसमें वेस्टेज ऑफ वाटर हो जाएगा। ये साइलेंट लेटर वाला फिक्स पूछा जाएगा, ठीक है, अंडरलाइन लेटर को डिफरेंट साउंड वाला, ये क्वेश्चन भी आपकी जो हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। अब इसमें आपकी ये चेंज कर देंगे यहाँ पे, ठीक है, ये जैसे इसमें ब्लड दे रखा है, इसमें डबल ओ का मतलब बताना है कि कौन सा साइलेंट है, अलग है, डिफरेंट कौन सा वो बताना है। तो ब्लड है ये, ये आपके फूल हैं, ये आपके पूल हैं, ये आपके टूथ हैं। इसमें तो आपके ब्लड आ रहा है, जैसे इसकी जो साउंड है वो ब्लड की आ रही है, इसमें आपके पूल की आ रही है पूल, इसके आपके फूल की आ रही है फूल, और इसके आपकी टूथ की आ रही है। तो इसमें से डबल ओ की जो डिफरेंट साउंड है वो कौन सा हो गया, ये हो जाएगा आपके ब्लड, ये ब्लड वाला आपके फिक्स इसका उत्तर हो जाएगा। ये ऐसा ही क्वेश्चन 2018 में भी आया था, ये सेम क्वेश्चन ये कि which of the underline letter have a different sound, इनमें से कौन सा जो डिफरेंट साउंड है, इसमें आपके 2018 में आया था ये क्वेश्चन। इसमें आपसे ये सी एच का पूछा था, जैसे ये सी एच का ये क्या हो जाएगा आपके लंच हो जाएगा, ये तो हो जाएगा आपके लंच, और ये हो जाएगा फेंच, फेंच हो जाएगा सी एच का, ये हो जाएगा आपके चेंज। तो इसमें सी एच का च च बन रहा है इन सभी में, लेकिन ये वाली जो मीनिंग है आपके S T O M S C H, इसको कहा जाता है स्टोमक, इसको क्या जाता है, कहा जाता है स्टोमक कहा जाता है। इसमें सी एच का क्या बन रहा है, क बन रहा है, तो यही इसका जो साउंड है वो डिफरेंट हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका करेक्ट आंसर होगा।
एक 2018 में ये क्वेश्चन आया था कि which of the following is not related to zoo, इनमें से कौन सा जो जू से संबंधित नहीं है, कौन सा जू से रिलेटेड नहीं है। जू वो स्थान होता है जहाँ पर जो जानवरों को कृत्रिम रूप से रखा जाता है। तो इसमें आपके जू में कौन कौन होता है देख लेते हैं। एलिफेंट ये तो होता है, लॉयन ये भी होता है, बियर भालू ये भी होता है, काऊ गाय ये जू में नहीं रखी जाती, गायों को जो जू में नहीं रखते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके ऑप्शन डी काऊ। ठीक है, तो इसका आपको अच्छी प्रकार से याद कर लेना है कि कौन सा जू से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये अपने कोई काम करनी इतना, ये वाला सातवां इंपॉर्टेंट है ये कि at this moment sudden shouted of जाओ joy, at this moment sudden shouted of joy were hearded. ठीक है, वर हियर्ड हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर आपके आठवां जो क्वेश्चन है वो इस बार ऐसे नहीं पूछा जाएगा। आठवें क्वेश्चन में आपके वो, अ, पैसेज को भरना है जिसमें 8 से लगा के 11 तक के जो क्वेश्चन है वो चार उसी में से ऑप्शन में से भरना है। तो ये अपने काम का नहीं, इसको मैं यहाँ पे छोड़ देते हैं। वैसे इसमें एडिंग करनी थी, इसमें डी और ई डी लगा के इसको नया वर्ड बनाना है। तो जैसे आस्क्ड हैं, केयर्ड हैं, ये बनता है। अब आप देख लेते हैं प्लूरल वाला, ये क्वेश्चन आपकी जो 100% बनेगा इसमें। प्लूरल में देखो इसमें कौन कौन से प्लूरल आपको अच्छे से याद करना है, मैंने आपको कई बार वीडियो में भी पूछा है और आपने वो सारे के सारे उत्तर भी दिए थे। जैसे एक प्लूरल पूछा गया है टूथ का। अब टूथ का प्लूरल मैंने कई बार पूछा है और आपको आता भी है। टूथ का क्या हो जाता है आपके, टिथ हो जाता है। टूथ का क्या हो जाता है, टिथ हो जाता है। ये डबल ओ का डबल ई हो जाता है। तो टूथ का मतलब एक दांत होता है और ये टूथ टिथ का मतलब बहुत सारे दांत हो जाएंगे। तो टूथ का क्या हो जाएगा, टीथ हो जाएगा। ए, इसका दोस्त एक और है, टूथ का दोस्त एक और है, वो भी इसका जैसे ही, वो होता है आपके foot, F double O T foot. तो आप फुट का जो प्लूरल करके बताएंगे कि फुट का जो प्लूरल है वो क्या होता है। ये मैंने आपको मैन को कितनी बार बताया कि एम ए एन का जो प्लूरल करते हैं तो इसका एम ए एन का क्या हो जाता है, एम ए एन का एम ई एन हो जाता है। ये जो ए है वो ई में बदल जाता है, तो इसको आप याद कर लेना। ये क्या हो जाएगा आपके एम ए एन का एम ई एन हो जाएगा। अब इसके जैसा और कौन सा बनता है, वुमन बनता है, W O M A N, W O M A N, इसका आपको प्लूरल करके बताना है। और क्वेश्चन यही बनेंगे, आप देख लेना बार बार जो ये यही बार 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 जो रिपीट होते हैं। एक आपको पोस्टमैन का प्लूरल बताना है, P O S T post M A N, postman का आपको प्लूरल करके बताना है। जहाँ मैन एम ए एन होता है वहाँ पर एम ई एन हो जाता है। बस ये आपको इसमें विशेष तौर पे ध्यान रखना है। तो ये पोस्टमैन का आपको प्लूरल करके बताना है। एक आपको प्लूरल बताना है चाइल्ड का, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। चाइल्ड का प्लूरल क्या होता है, ये हर बार ये जो पूछा जाता है। तो एक आपको इसको अच्छे प्रकार से कर लेना है। तो प्लूरल में आपको एक से ज़्यादा बताना होता है। तो एक चाइल्ड का मतलब एक बच्चा होता है, जब बहुत सारे बच्चे होते हैं तो उनको हम क्या लिखेंगे ये आप कमेंट करके बताएंगे।
जैसे ये 2018 में भी आपके प्लूरल पूछे थे, write plurals of following words, इसमें आपको प्लूरल बताना था। ये स्टोरी वाला मैंने आपको कितनी बार बताया था स्टोरी का कि जब भी किसी कॉन्सोनेंट्स के बाद में वाई आता है या वाई से पहले कॉन्सोनेंट आता है तो इस वाई को हटा के हम आई ई एस लगा देते हैं। और ये तो मैंने आपको कितनी बार जो कमेंट करने के लिए भी कहा था और आपने सबने कमेंट किया भी है इसका। तो ये इसका प्लूरल क्या हो जाएगा, S T O R I E S हो जाएगा, स्टोरी हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको कुछ जो मैं वर्ड देता हूँ उनका हमको प्लूरल करके बताना है। जैसे C O U N T R Y country, एक तो कंट्री का प्लूरल करके बताना है, एक आपको बताना है century, C E N T U R Y, century का आपको कमेंट करके बताना है। इन दोनों का आप जो प्लूरल कमेंट करके बताएंगे। एक आपको इनेमी का बताना है, E N A M Y, enemy का जो प्लूरल है वो क्या होता है ये आप कमेंट करके बताएंगे। इसके अलावा अगर ये वाई से पहले आपके कॉन्सोनेंट नहीं हो, आपके वोवेल्स हो, तो फिर ये वाई नहीं हटता है। जैसे इसका मैंने उदाहरण बताया था बी ओ वाई, बॉय के ये लास्ट में वाई है और इससे पहले ओ है। अगर वाई से पहले आपको ए दिखे, ई दिखे, आई दिखे, ओ दिखे, यू दिखे, तो फिर आपको क्या करना है, वो वाला जो वाई है वो नहीं हटाना है, उसके पीछे केवल एस लगा देना है। तो बॉय का क्या हो जाएगा, बॉयज़ हो जाएगा। इसी प्रकार से मैं आपको कुछ वर्ड देता हूँ, उनके आपको प्लूरल करके बताना है। आप बॉय की तरह आपको बताना है एक तो रे का, आर ए वाई, रे का आपको प्लूरल क्या होता है वो कमेंट करके बताना है। एक आपको की का, के ई वाई की, की का जो आपको प्लूरल है वो बताना है। तो ये आपको बॉय का तरह आपको रे का और आपको इसमें जो ये की है इसकी तरह जो आपको ये प्लूरल करके बताना है। एक और बताना आप इसमें बेबी का, ठीक है, बेबी का प्लूरल क्या होता है वो भी आप कमेंट करके बताएंगे। और कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनके आपको फिक्स उत्तर याद करना होता है, उसमें से एक है आपका ये चाइल्ड वाला। चाइल्ड वाला तो कितनी बार पूछा गया है, बार बार पूछा जाता है। चाइल्ड का प्लूरल क्या होता है, C H I L D R E N, ये आपका चाइल्ड का क्या हो जाता है, चिल्ड्रन हो जाता है। तो ये कुछ प्लूरल वर्ड है जो बार बार पूछे जाते हैं, इनको आपको अच्छी प्रकार से याद कर लेना। एक आपको फैमिली का बताना है, F A M I L Y, family. Family का प्लूरल क्या बनेगा ये आप कमेंट करके बताएंगे। एक आप बताएंगे सिटी का, S I T Y, city का प्लूरल क्या होगा इसका आपको कमेंट करके बताना है। तो ये कुछ वर्ड है जो इन्हीं में से आपके जो परीक्षा में देखने को आपको मिलेंगे। ये आपके सामने 2017 का पेपर है, इसमें भी आपके प्लूरल पूछे थे, write the plurals of the following words. इसमें देखो एक तो स्टोरी का पूछा था, स्टोरी का भी थोड़ी देर पहले पूछा था, वापस स्टोरी का आ गया। देखो स्टोरी में देखो लास्ट में वाई है तो इससे वाई को हटा के हम, और वाई से पहले आर है तो ये कॉन्सोनेंट है, व्यंजन है ये, तो हम क्या करेंगे इस वाई को हटा के आई ई एस लगा देंगे, तो S T O R I E S हो जाएगा, तो ये स्टोरीज हो जाएगा। ठीक है, इसको आपको ये अच्छी प्रकार से याद कर लेना है।
इसी प्रकार से आपको कुछ याद करना है, एक तो ड्यूटी का डी यू टी वाई, इस ड्यूटी का प्लूरल बताना है, इसका ड्यूटी का प्लूरल क्या होगा। एक आपको जो कैंडी है C A N D Y, candy का आपको जो प्लूरल करके बताना है। तो ये कुछ वर्ड हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं, तो इनको आपको अच्छे प्रकार से प्लूरल इनका करना आना चाहिए। स्टोरी का आपको पता ही हो गया, स्टोरीज हो जाएगा, फैमिली का फैमिलीज हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से आपके सिटी का सिटीज़ हो जाएगा, ड्यूटी का ड्यूटीज़ हो जाएगा, कैंडी का कैंडीज़ हो जाएगा। इन सभी का वाई हट जाएगा और इनके पीछे आई ई एस लगेगा। लेकिन आपके वाई से पहले ओ होगा या फिर आई है ई है तो आपके वो ओ वाई नहीं हटेगा, एस लग जाएगा। जैसे बॉय का बॉयज़ हो जाता है वैसे। ये बुक है तो बुक का क्या हो जाएगा, बुक्स हो जाएगा। बुक का क्या हो जाएगा, बुक्स हो जाएगा, ऐसे। इसी प्रकार से आपको बताना है पेन का, कि पेन का जो प्लूरल है वो क्या होता है, पेन का प्लूरल क्या होगा, ये आप कमेंट करके बताएंगे। तो ये कुछ ऐसे हैं जिसमें आपके बार बार जो रिपीट होते हैं, आपको उनको अच्छी प्रकार से याद कर लेना है। तो इसके अलावा मैं आपको कुछ और प्लूरल बता देता हूँ जो कि बार बार पूछे जाते हैं। मान लो जिसके लास्ट में डबल एस आता है, जैसे C L A double S, ये जिसके लास्ट में डबल एस है तो उसके पीछे हम क्या लगा देते हैं, ई एस लगा देते हैं। जैसे ये क्लास का क्या हो जाएगा, ये क्लासेस हो जाएगा, C L A double S E S हो जाएगा। ऐसे आपको ग्लास का बताना है, C L A double S, glass का क्या होगा, इसका प्लूरल करके बताएंगे। क्लास का ये हो जाएगा, तो आपको ग्लास का कमेंट करके बताना है। एक आपको डे का जो प्लूरल बताना है, डी ए वाई, डे का प्लूरल क्या होगा, ये आप कमेंट करके बताएंगे। तो यही बार बार पूछे जाते हैं। ये आपके 2020 का पेपर, इसमें भी आपके प्लूरल पूछा हुआ था। देखो प्लूरल ये कि write the plural of the following words, इसमें आपको सिटी का पूछा था। तो सिटी का क्या हो जाएगा, एस आई टी वाई है इसमें, तो वाई को हटा के हम आई ई एस कर देंगे क्योंकि वाई से पहले टी है। ये आपको सिटी का अच्छी प्रकार से याद होना चाहिए, सिटी का सिटीज़ हो जाएगा। एक आपको ऑक्स का पूछा था, तो ऑक्स का थोड़ा सा अलग होता है, तो इसको आपको याद कर लेना है। ऑक्स का जो प्लूरल करेंगे तो ऑक्स का जो प्लूरल है वो आपको करना है oxen, O X E N. Ox का जो प्लूरल होता है वो ऑक्सन होता है, ये अलग होता है इसलिए इसको पूछा जाता है। अगला जो क्वेश्चन आपके दसवां क्वेश्चन है, write and missing letter in the following words. इसमें आपको मिसिंग लेटर बताना है। तो एल वी एल वाई ये किसकी मीनिंग है, ये मीनिंग है आपके लवली की, L O V E L Y, ठीक है। ये किसकी मीनिंग है, ये लवली की, तो ये आपके लवली की मीनिंग हो जाएगी L O V E L Y, lovely. इसी प्रकार से ये वाले हैं बी एफ आर ई, तो ये आपको थोड़ा सा समझ में आ रहा होगा ये किसकी, आपने इसका दिमाग में हो गया क्लिक कि ये बिफोर की है, तो बिफोर की आपको इसमें से देख लेनी, B E F O R E, B E F O R E, before की।
तो एक तो आपको ये बिफोर की अच्छे से याद कर लेनी, एक आपको लवली की याद करनी। मैं कुछ मीनिंग आपको देता हूँ यहाँ पे मिसिंग लेटर वाली, वो आपको पूर्ण करके बतानी है। एक तो ये वाली इसको पूरा करके देना है, ठीक है। ये वाली क्या है, इसको आपको पूरा करके बताना है। एक ये वाली जो है पूरा करके आपको बतानी है, ठीक है, इसको आपको पूरा करके बताना है। एक ये बतानी है, यही आपकी पूछी जाएगी, बार बार आपकी रिपीट होती है, इन्हीं में से आपके जो प्रश्न बनेंगे। एक आपको ये बतानी है, ठीक है, ये वाली मीनिंग क्या है, इसका आपको कमेंट करके बताना है। ये आपके सामने 2020 का पेपर है। अब 2020 के पेपर में भी वापस लवली की ही पूछ ली थी, देखो सेम क्वेश्चन जो रिपीट हुआ है लवली वाला, तो L O V E L Y हो जाएगी, L O V E L Y lovely हो जाएगी ये तो। ये एच डबल पी, तो इसमें आपकी क्या हो जाएगी, ये किसकी मीनिंग है, ये हैप्पी की मीनिंग है, तो ये H A double P Y, ये हैप्पी हो जाएगी। आपको ऐसे कुछ वर्ड में और देता हूँ जिनका आपको जो मिसिंग लेटर वो पूरा करना है। तो एक तो आपको बताना है ये, एक तो ये बताना है ए एफ टी और यहाँ लिखा हुआ आपके आर, एक तो इसकी मीनिंग बतानी है आपको, ठीक है, इसकी ये इसकी फुल मीनिंग क्या होगी। एक आपको ये बतानी है एफ टी एच और आर, इसकी आपको मीनिंग है जो अच्छे से याद होनी चाहिए। यही आपकी जो परीक्षा में पूछे जाएंगे इनमें से ही। ये मीनिंग देखो आपके पूछी थी 2017 में, 2017 का पेपर हुआ था, उसमें ये मीनिंग आई थी, इसका जो मिसिंग लेटर को पूरा करना है। E L P H A N T, तो ये एलिफेंट की मीनिंग आपको पता है, तो E L E P H A N T ये इसकी मीनिंग हो जाएगी। ये एच ई आर टी, ये हर्ट की मीनिंग है, H E A R T हो जाएगी, H E A R T hurt की मीनिंग ये हो जाएगी। तो आपको मीनिंग याद होगी तो आप जो इसको मिसिंग लेटर को पूरा अच्छे से कर पाएंगे। एक मीनिंग आपको मैं और देता हूँ, उसको आपको पूरा करके बताना है। ये, ये किसकी मीनिंग है ये आपको कमेंट करके बतानी है, ठीक है। ये जो मीनिंग आपको पूछ रहा हूँ इसी में से आपके परीक्षा में प्रश्न बनेंगे, तो उनको आपको अच्छे से याद कर लेना है। फिर आपके अगला क्वेश्चन है 2019 का, इसमें आपके identify the word with incorrect spelling, इसमें आपके इनकरेक्ट स्पेलिंग का मीनिंग प्रश्न पूछा जाता था, लेकिन ये आपको जो रीराइट करने वाला वापस नहीं पूछा जाता है, तो इसको भी हम यहाँ पे छोड़ देते हैं। ये वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये रोड सेफ्टी का क्वेश्चन है, बारहवां question, drive attentively you can reach home safe, तो इसमें आपको सो that का प्रयोग करना है, तो इसमें हम भरेंगे सो that. ये बार बार रिपीट होता है, इसको आप याद कर लेना कि drive attentively so that you can reach home safe, तुम्हें जो गाड़ी जो ध्यान से चलानी चाहिए ताकि तुम्हें जो घर पे जो सुरक्षित पहुंच सको। फिर ये कॉमा और फुल स्टॉप वाले क्वेश्चन अब अपने नहीं आएंगे, इसको हम यहाँ पे छोड़ देते हैं। ये चौदहवां क्वेश्चन आएगा, इसमें आपको रीअरेंज करना है। Arrange the word in proper order in make meaningful sentence, meaningful sentence इसका आपको बताना है। लाइव्स आपको फिर इसमें बताना है, कैलाश Gadota the village in. तो इसमें आपको बताना है इसको मीनिंगफुल में कैसे आपको कन्वर्ट करना है। सबसे पहले आएगा इसमें Kailash, Kailash lives, Kailash lives in the village Gadota. तो इसमें आपको ये बनना है। सबसे पहले आएगा आपकी कैलाश, कैलाश लिव्स, दो नंबर पे आएगा लिव्स इन, इन आएगा आपके तीन नंबर पे इन द विलेज गाडोता या गाडोता विलेज। तो इन द आएगा आपके द विलेज चौथे नंबर पे, और पाँचवें नंबर पे आएगा गांव का नाम गाडोता। ये वाले आपको मीनिंग आपको अच्छे से कर लेनी है। जैसे आ, आपको भी ये जो अपने गांव का नाम कमेंट करके बताना है। जैसे I live, I live in Charliya, I live in Jaipur, इस प्रकार से आपको जो पूरा लाइन बना के आ, कर लेना है। नेक्स्ट फिर आपके इसमें हैज़ किक्ड बजरंग बाल द, तो इसमें आपको बताना है कि बजरंग ने बाल को किक किया, तो ये हम लिखेंगे सबसे पहले बजरंग। दूसरे नंबर पे आएगा आपके हैज़, बजरंग हैज़, तीसरे नंबर पे आएगा किक्ड, चौथे नंबर पे आएगा द, और पाँचवें नंबर पे आएगा बाल। तो Bajrang has kicked the ball, इस प्रकार से आपको इसको मीनिंगफुल सेंटेंस में बदल देना है। फिर आपके ये वाला आएगा जिसमें आपको रोड सेफ्टी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, राइट, मिडिल, क्लोज और लेफ्ट। इसमें आपके दो क्वेश्चन रोड सेफ्टी के ऐसे पूछे जाएंगे। तो keep on the road while walking, keep on the road while walking. तो इसमें पूछा गया है कि आपको रोड पे किस साइड में चलना चाहिए, तो इसमें आपको पता है कि लेफ्ट साइड में चलना चाहिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके लेफ्ट। तो इसमें हम भरेंगे L E F T, left side में चलना चाहिए। नेक्स्ट है we should overtake other vehicles on the side. हमें ओवरटेक कौन सी साइड से करना चाहिए, तो हमें कभी भी जो लेफ्ट साइड से ओवरटेक नहीं करना चाहिए, हमेशा ही राइट साइड से आपको जो ओवरटेक करना चाहिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपके right, R I G H T. हमें राइट साइड से ही ओवरटेक करना चाहिए, लेफ्ट साइड से कभी भी ओवरटेक नहीं करना चाहिए। तो ये दोनों आपको अच्छी प्रकार से याद कर लेना है। चलना हमें लेफ्ट साइड में चाहिए और ओवरटेक हमें राइट साइड से करना चाहिए। अब फिर आपके आएगा ये पैसेज। तो पैसेज में आपको क्या करना है, पैसेज में आपको पहले पैसेज को एक बार पढ़ लेना है, और पैसेज दस दस नंबर के तीन पैसेज आएंगे, तो टोटल कितने हो जाएंगे, तीस नंबर के हो जाएंगे। अब तीस नंबर के पैसेज आपको अगर हल करना आ गया तो तीस में से तीस आप नंबर ला सकते हैं। आपको उत्तर का क्या करना है, आपको खाली नहीं छोड़ना है कोई सा भी क्वेश्चन। उस क्वेश्चन में जो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आए उसमें उससे संबंधित क्वेश्चन कुछ आपको उस पैसेज में से लिखना है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, आपको मान लो ये पैसेज पूरा पढ़ने के बाद में भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, तो आप इसमें से कैसे उसका उत्तर ढूंढेंगे। तो आपको लाइन टू लाइन है जो मिलान करके अपना कॉपी में उत्तर लिख लेना है। जैसे पहला है आपके सत्रहवें का पहला, what does India have, what does India have. तो इसमें आपको इंडिया हैव के बारे में थोड़ा सा देख लेना है कि ऐसा क्वेश्चन आपको इसमें पीछे जो किस कहीं ना कहीं पे इंडिया हैव आया होगा। तो अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो देखो इंडिया है, इंडिया है, हम इसमें ढूंढेंगे कहाँ पर आया है इंडिया है। तो ये अब तक कहीं पे इंडिया का नाम नहीं, ये आया देखो तो India has a long tradition of water harvesting. तो बस आपको ये वाली लाइन है जो इसमें लिख लेनी है। इंडिया नाम आया ना ये वाला, इंडिया have has, तो India has a long tradition of water harvesting.
और ऐसा आप लिखेंगे तो आपके 2 नंबर का आएगा, ये तो पहले 2 नंबर का आता था, अब आपके 2 नंबर का आएगा, 2 में से 2 नंबर आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है which is a building in Delhi at a conserve rain water. इसमें आपको देखो लाइन टू लाइन मिलाना है कि कौन सी बिल्डिंग है जो दिल्ली में है और जो रेन बरसात के जो पानी उसको सुरक्षित करती है। तो building in Delhi conserve water, ये लाइन आपको मिलानी है। तो देखो ये वाली लाइन मिलेगी आपको, ये वाली यहाँ से मिलेगी। देखो Rashtrapati Bhavan, Rashtrapati Bhavan is a leading the way, it is a one of the few building in Delhi that converging in rain water. तो देखो दिल्ली में कौन सी बिल्डिंग है, राष्ट्रपति भवन है। तो ये वाली लाइन आपको राष्ट्रपति भवन वाली लाइन यहाँ से यहाँ तक इसमें लिख देनी है और आपको 2 में से 2 नंबर मिल जाएंगे। फिर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है what is the basic principle. अब हमें नहीं पता है कौन से इसका क्या उत्तर है, लेकिन आपको क्या ढूंढना है, the basic principle, the basic principle ढूंढना है इसमें से, और इसका उत्तर आपको इसमें हूबहू लिख लेना है। इसका उत्तर देखो ये मिलेगा आपके, ये इसको पढ़ेंगे तो आप यहाँ आएगा आपके द बेसिक प्रिंसिपल इज़, बस इसके लाइन को पूरा कर देना है। The basic principle is collect the rain water where is it fall, use it and let it seep into the ground. ये वाली लाइन आपको पूरी फुल स्टॉप तक लगा देनी है। तो ये लाइन आप पूरा लिखेंगे तो इसमें 2 में से 2 नंबर आपको मिल जाएंगे। बस आपको यही, यही तो इसमें ढूंढना है कि इसका उत्तर आपको कैसे लिखना है। आप पैसे तो कोई सा भी आ सकता है, सभी के पैसे के उत्तर तो आप याद करेंगे नहीं, तो इस प्रकार से आप जो पूरा में से पूरा नंबर ला सकते हैं। How does Aizawl meet its water need, तो ये आइजॉल का नाम कहाँ पे आया, आइजॉल का नाम आपके यहाँ पे आया ये कि ये वाला देखो, Aizawl in Mizoram meet meets most of the its water needs through the roof top harvesting. बस ये वाली लाइन आपको यहाँ से यहाँ तक लिख लेनी है और इसका उत्तर आपको इसमें ढूंढ के हूबहू इसमें से लिख लेना है। इसी प्रकार से आपको ये तो इस, इसके उत्तर हो जाएंगे। अब आपको बताना है इसमें अपोजिट वर्ड, अपोजिट बताना है आपको, पैसेज में से ढूंढ के बताना है। तो एक तो शॉर्ट का अपोजिट बताना है, एक आपको ऑप्शनल का बताना है। तो शॉर्ट का मतलब अब आपको तो कुछ अपोजिट तो कम से कम आपको जो 50-60 अपोजिट याद होने चाहिए, जो बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं अपोजिट के, उन्हीं में से आपके अपोजिट अपने यहाँ पे परीक्षा में आपको मिल जाएंगे। तो 50-60 अपोजिट आप याद कर लेना। मैं एक अलग से वीडियो भी बनाने वाला हूँ, अगर आप चाहेंगे कमेंट करेंगे तो आप अपोजिट का सभी का अपोजिट का और एक प्लूरल का एक अलग से और एक जेंडर का, इन तीनों का एक अलग वीडियो बना देंगे जिसमें आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी अपोजिट हैं, आपके जेंडर वाले हैं और आपके जो प्लूरल वाले हैं, इनके आपके क्वेश्चन कोई भी गलत नहीं होगा क्योंकि इनमें से कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है। तो शॉर्ट का क्या होता है, इसमें देखेंगे तो लॉन्ग होता है। शॉर्ट का क्या होता है, इसमें लॉन्ग होता है। यह है देखो लॉन्ग, शॉर्ट्स का हो जाएगा लॉन्ग। तो शॉर्ट्स का जो अपोजिट है वो क्या हो जाएगा आपके लॉन्ग हो जाएगा। आ, आपको ऑप्शनल का बताना है। ऑप्शनल का मतलब होता है वैकल्पिक, कोई फिक्स नहीं होता है, लेकिन इसका जो नेसेसरी होता है और नेसेसरी होता है, कंपलसरी होता है, ये आपको इसमें याद रखना है। ऑप्शनल का क्या हो जाता है, नेसेसरी या फिर कंपलसरी भी आप इसमें लिख सकते हैं। तो ये नेसेसरी ऑप्शनल का जो अपोजिट हो जाएगा।
तो ऐसे आपको जो कुछ है जो ऑपोजिट है वो अच्छे प्रकार से याद कर लेना है। मैं आपको कुछ ऑपोजिट और पूछता हूँ, उनके उत्तर आप कमेंट करके बताएंगे। जैसे आपको ऑपोजिट याद करना है एक तो बिग का, बी आई जी, बिग का ऑपोजिट क्या होता है। एक आपको रिच का ऑपोजिट बताना है, R I C H, rich का ऑपोजिट क्या होता है। एक आपको हैप्पी का ऑपोजिट बताना है, हैप्पी का ऑपोजिट क्या होता है। एक आपको बताना है, बिग का हो गया, रिच का हो गया, हैप्पी का हो गया। एक आप ऑपोजिट बताएंगे फार का, फार मतलब होता है दूर, इसका आप ऑपोजिट करके बताएंगे फार का ऑपोजिट क्या होता है। एक आप बताएंगे F A I L, fail, fail का ऑपोजिट क्या होता है। ये कुछ ऑपोजिट हैं जो आपको अच्छे से याद कर लेना है, इन्हीं में से आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे, ठीक है। और इनका मैं अलग से वीडियो भी आपके लिए लाने वाला हूँ। चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके लिए बहुत अच्छा जो यहाँ पे कंटेंट आपको मिलने वाला है आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए। आप हर विषय में 80 में से 80 नंबर जो प्राप्त करेंगे अगर आप यहाँ पे मेरे साथ तैयारी करेंगे। मुझे पता है कि अभी भी आप में से जो आ, अगर आप इस वीडियो को शुरू में जो 10 विद्यार्थियों ने देखा होगा तो अभी जो कम से कम 3 या 4 विद्यार्थी इस वीडियो को देख रहे होंगे, क्योंकि वो जो स्टूडेंट होते हैं वो मेहनत करने वाले नहीं होते हैं, और आप जो वो एक मेहनती स्टूडेंट है, हार्ड वर्क करते हैं और अपने जो परीक्षा के लिए बिल्कुल डेडिकेट होकर जो तैयारी कर रहे हैं। तो जो छोड़ के चले गए वो उनका बहुत ही वो अनलक्की हैं, और आप बहुत लक्की हैं कि वीडियो को यहाँ तक देख रहे हैं। तो मुझे आप कमेंट करके भी बताना कि यहाँ तक वीडियो किस किस ने देखा है, ठीक है। अब उसकी कैसे पहचान होगी कि आपने यहाँ तक वीडियो देखा है, तो मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ, उसका उत्तर आप कमेंट करके बताएंगे तो मैं समझ जाऊँगा कि आपने जो उत्तर ये वीडियो यहाँ तक देखा है। तो मैं आपको क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि अपने राजस्थान की राजधानी क्या है, राजस्थान की राजधानी क्या है। अगर आप ये उत्तर कमेंट करके बता देंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि आपने ये वीडियो यहाँ तक देखा है, मेरे किन किन स्टूडेंट ने वीडियो यहाँ तक देखा है, और आगे भी देखना है ताकि आपको और भी इसका फ़ायदा मिलेगा। तो ये तो हो गया आपके पहला पैसेज। दूसरा पैसेज आपके सामने है। अब पैसेज आपको पढ़ना, इसमें समझना आए नहीं आए, लेकिन आपको लाइन टू लाइन जो उत्तर मिला के लिख लेना है। जैसे दूसरा पैसेज है, इसमें प्रश्न पूछा है कि who invited the first computer, who invented the first computer. इसमें हु का मतलब होता है कौन, हु का मतलब होता है कौन, है ना, ये याद रखना। तो किसने जो आपको फर्स्ट कंप्यूटर का आविष्कार किया था, ठीक है। तो ये आप पढ़ेंगे थोड़ा सा तो आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ जाएगा। तो डॉक्टर आशुतोष ये कह रहे हैं कि the first computer was made by Herman Hol Herman Hollerith in 1946। तो ये जो फर्स्ट कंप्यूटर, देखो नाम आया ना इसमें, फर्स्ट कंप्यूटर वाज मेड और इन्वेंटेड, सबसे पहले किसने बनाया था, तो पहला कंप्यूटर किसने बनाया था, ये बाई आपके ये वाला नाम इसमें लिख लेना है। तो पूरा नाम नहीं लिखिए, फिर भी आपको जो ये लिखना है, first computer was made by Herman Hollerith in 1946। यहाँ तक लिख लोगे तो अभी कोई बात नहीं, इसका नंबर आपको पूरा मिल जाएगा। आपको लाइन टू लाइन उत्तर इसमें से छाप देना है और नंबर आपके 2 में से 2 मिल जाएंगे वहाँ पे, आपके 2 नंबर का आएगा ऐसा क्वेश्चन।
सेकंड क्वेश्चन है कि what name was given to the first computer, first computer को क्या नाम दिया गया था? तो देखो नेम कहाँ पे आया था, his, uh, his machine was called the electric tabulating system. तो क्या नाम है इसका, क्या नाम है इसका, इलेक्ट्रिक टेबुलेटिंग सिस्टम हो जाएगा इसका उत्तर। इसके अन-, इसमें अंदर आपको लिख लेना है, अ, the name was given the first computer, या फिर आप सीधी लाइन उठा के लिखेंगे तो भी आपको नंबर मिल जाएगा। क्वेश्चन आप खाली छोड़ेंगे तो आपको नंबर नहीं मिलेगा, इसलिए कोई सा भी क्वेश्चन आपको खाली नहीं छोड़ना है। सेकंड क्वेश्चन है इसका 20 में आपके कि when was the first computer invented, when मतलब समय पूछ रहा है ये, ठीक है। तो इसमें आपको ये वाली लाइन इसमें वापस उठा के ले लें, ये 1946 है तो आपको ये वाली लाइन पूरी उठा के इसमें लिख लेनी, कोई बात नहीं, आपको जो पूरा नंबर इसमें मिल जाएगा, आपको उत्तर चाहिए उसमें। तो ये वाला 1946 है वैसे तो, लेकिन आप पूरी लाइन लिखेंगे तो भी आपको 2 में से 2 नंबर मिल जाएंगे। What are main types of computer, तो टाइप्स ऑफ कंप्यूटर कहाँ पे आया, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर देखो the main types of computer are digital and the analogue. बस तो यही क्वेश्चन आपके वहाँ पे छाप देने हैं और आपको नंबर पूरे मिलेंगे। Find out, find out of the word from the passage which mean kinds. Kinds का मतलब होता है प्रकार, टाइप है ना, प्रकार टाइप कि कंप्यूटर कितने टाइप के होते हैं, तो ये टाइप्स हो जाएगा। तो इसका आपके पता कर लेना है, काइंड का मतलब होता है टाइप्स, तो ये आपको टाइप्स इसमें भर देना है, ठीक है। कितने टाइप, कितने प्रकार के होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, तो ये इसमें आपको बता देना है, टाइप्स बता देना है। ये आपको इसमें से इस प्रकार से उत्तर लिख लेना है। जैसे ये वाला है, ये पैसेज आपने देख लिया। अब इसका पहला प्रश्न है कि who was the first plastic surgeon, कौन है जो प्लास्टिक सर्जन था, पहला प्लास्टिक सर्जन कौन था? तो one of the earliest scientist was Sushruta, ठीक है। इसमें आपकी किसका, किसके बारे में बात की जा रही है, ये संस्कृत के महान जो चिकित्सक हुए, शल्य चिकित्सक सुश्रुत, और इनको जो पहला जो प्लास्टिक सर्जन माना जाता है। He prepared on nose a nose some 26 centuries ago was first plastic surgeon. देखो ये इसमें किसका नाम आया, अब हु का मतलब किसी का नाम पूछे हैं, तो ये नाम क्या इसमें सुश्रुत है, इसमें नाम भर देना आपको सुश्रुत, ये सुश्रुत नाम आपके यहाँ पे आया था, ये नाम आपको इसमें भर देना है। What did Sushruta advise his pupil, देखो इसमें आपको लाइन टू लाइन मिलाना है। सुश्रुत एडवाइज हिज प्यूपिल, तो देखो इसमें आपको ये Sushruta advised people, he even advise his people to use dead bodies for practice before surgery. देखो ये आया ना एडवाइज हिज पीपल, आपको ये एडवाइज हिज पीपल ढूंढना है, ये यहाँ पे मिल गया आपको, ये लाइन आपको उठा के इसमें लिख लेनी है और आपके 2 में से 2 नंबर मिल जाएंगे। नेक्स्ट आपकी तीसरा, what did Charak suggest, जो चरक सजेस्ट आपको बताने की चरक क्या सजेस्ट करती, तो ये चरक का नाम कहाँ पे आया, देखो चरक का नाम आया ये वाला, Charak was the first physician who suggest that there were, uh, 360 bones in a human, human body. तो ये आपकी जो सजेस्ट वाली लाइन है, तो इसमें आपको ये उठा के इससे कैसे इसमें लिख लेना है और आपके इसमें 2 में से 2 नंबर मिल जाएंगे।
फिर आपको इसमें आपको बताना है write one word of the following sentence. इसमें आपको फॉलोइंग सेंटेंस का वन वर्ड बताना है और ये पैसेज में से आपको देना है। The person who study science, एक व्यक्ति जो विज्ञान की पढ़ाई करता है। अब इसमें एस से आया है तो एस साइंस से संबंधित क्या नाम आया इसमें, क्या होता है वो साइंटिस्ट होता है। इसमें आपको भर देना है scientist. A person who study related science, तो आपके इसमें साइंटिस्ट हो जाएगा। जो विज्ञान से संबंधित पढ़ाई करता है उसको हम, अ, वैज्ञानिक कहते हैं, उसको साइंटिस्ट कहा जाता है। इसमें आपको भर देना है साइंटिस्ट। नेक्स्ट है find out the, find out the, uh, word of the meaning students. Student का मतलब क्या होता है, विद्यार्थी, शिष्य होता है। विद्यार्थी क्या होता है, विद्यार्थी होता है। अब विद्यार्थी का मतलब आपके जैसे अपन, अ, लिखते हैं yours obediently, yours obediently pupil, तो प्यूपिल लिखते हैं P U P I L, pupil शिष्य को कहते हैं प्यूपिल। तो ये हो जाएगा इसका विद्यार्थी। चरक के विद्यार्थी कौन थे, प्यूपिल थे, ये प्यूपिल्स हो जाएगा P U P I L S. इसमें आपको भर देना है प्यूपिल्स। ठीक है, स्टूडेंट का मीनिंग आपको प्यूपिल्स भर देना है। तो ये इस प्रकार से पैसेज आपको इसको पूरा सोल्व कर लेना है। फिर आपके रीअरेंज वाला आएगा, ठीक है, एक स्टोरी को आपको रीअरेंज करना है, इसको इवेंट को आपको रीअरेंज करना है। The lion become angry, it was sleeping under a tree, once upon a time there was a lion, the mouse began jumped on its body, a mouse came there. ये लो-, चूहे और वो शेर वाली कहानी है, तो इसमें आपको ये लिख, सबसे पहले क्या आएगा, एक बार एक शेर था, तो once upon a time there was a lion, ये सबसे पहले आएगा। ठीक है, वो क्या कर रहा था, उस पेड़ के नीचे सो रहा था, तो it was sleeping under a tree, ये दो नंबर पे आ जाएगा। फिर क्या हुआ, ये चूहा वहाँ पे आया, ए माउस केम देयर, तो ये तीन नंबर पे आएगा। चूहा आने के बाद में क्या किया चूहे ने, चूहे ने उसके श-, शेर के शरीर पे कूदना शुरू किया, तो the mouse began the to jump on its body, तो ये आपके चार नंबर पे आ जाएगा। इससे क्या हुआ, वो शेर जो था वो जग गया और वो बहुत ही गुस्सा हुआ। ये आपको पाँच नंबर पे भरना है, the lion become angry, ये आपको पाँच नंबर पे इस प्रकार से भर देना है। तो ये जो स्टोरी राइटिंग आएगी, ये रीअरेंज करने वाली इवेंट वाली, वो पाँच नंबर में पूछी जाएगी। तो एक आपकी दस नंबर की अब आपकी क्या पूछी जाएगी, एक तो आपके लेटर पूछा जाएगा, ठीक है, एक तो आपको लेटर लिखना है, एक आपकी एप्लीकेशन लिखनी है। तो लेटर और एप्लीकेशन कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट है वो हम देख लेते हैं, और लास्ट के चार पाँच साल में कौन-कौन सी एप्लीकेशन बार-बार रिपीट होती हो रही है वो भी आपको अच्छी प्रकार से समझ में आ जाएगा। तो इसमें आपको imagine that you are Abdul Hanif from Mahlan, ठीक है, और इसमें आपको एक लेटर लिखना है। किसके लिए letter, to your friends inviting him attend your birthday party. आपको अपने दोस्त को बर्थडे पार्टी में इनवाइट करने के लिए इन-, आपको एक लेटर लिखना है। या फिर आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन लिखनी है, you are Rajendra reading in government upper primary school, ठीक है, ये स्कूल का नाम दे रखा है और your grandmother is very old and today she is alone at home, there is nobody to look after her, write an application to your headmaster requesting him to grant you leave one days. आपको एक दिन की छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखना है कि आपकी जो दादी माँ है वो बहुत ही बीमार है और बहुत ही, अ, मतलब, अ, ओल्ड है और वो आज जो अकेली है घर पे, तो उनकी देखभाल के लिए आपको एक दिन का जो अवकाश का प्रार्थना पत्र लिखना है। बात वो की वही है, जैसे आप बीमार हैं वो वाली है, तो ऐसे आपको जो वहाँ पे एप्लीकेशन लिखनी है। ये तो आपके 2019 का पेपर है। मैं आपको कुछ एप्लीकेशन और बताता हूँ जो कि बार बार है जो रिपीट हुई है। जैसे इसमें आपको ये वाला है, एक एप्लीकेशन लिखनी है। Imagine that you are Anurag from Delhi, some person use loud speakers at night, high volume during late night, you are being disturb, write a letter the to district collector to ban use of loud speaker during late night. यानी कि आपके जो लेट नाइट तक जो लाउड स्पीकर बजते हैं और आपके एग्जाम के कारण आप जो डिस्टर्ब हो रहे हैं उनसे, तो इसके लिए आपको जो जिला कलेक्टर एक प्रार्थना पत्र लिखना है, ठीक है, एक लेटर लिखना है। एक तो ये पूछा गया था 2017 में, और इसमें आपको कुछ नहीं करना है। ये देखो ये वाली चीज़ें यहाँ पे पूरी दे रखी है, इसमें से आपको भर के लिखनी है। फिर इसके अथवा में आपको ये दे रखा है कि you are Mohan, your friend Sohan got A plus grade in class eighth, write letter congratulate, congratulating him on his grand success. यानी कि आपके दोस्त ने 8वीं क्लास में ए प्लस ग्रेड प्राप्त की है, तो उसको बधाई देने के लिए आपको एक, अ, सक्सेस के लिए आपको यहाँ पे प्रार्थना पत्र लिख-, ये एक लेटर लिखना है। फिर आपकी एक, अ, इसमें लेटर, ये 2020 का पेपर आपके सामने, इसमें आपसे पूछा गया है कि, अ, imagine that you are Avinash from Jagatpura, write a letter to your friend Ankur congratulating, congratulating him for winning a gold medal in school tournament. आपके दोस्त ने स्कूल टूर्नामेंट में गोल्ड मेडल जीता है, तो उसको जो कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए आपको एक प्रार्थना पत्र ये लेटर लिखना है, और ये लेटर आपको इस प्रकार से यहाँ पे पूरा दे रखा है। या फिर आपको इसमें एक एप्लीकेशन लिखनी है, you are Anushka studying in government school village Sarangpur, your sister's marriage on six, next Sunday, you have disturb the invite, distribute the invitation card and make other arrangement, write an application to your head minister, head mistress, uh, requesting her to grant for, uh, to you 3 days. आपकी बहन की शादी है तो उसके लिए आपको, uh, व्यवस्था करनी है, कार्ड डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो इसके लिए आपको अपने 3 दिन की छुट्टी का जो प्रार्थना पत्र लिखना है। ये तो मैंने आपको भाई की शादी का करवा रखा, वो आप लिख लेंगे तो भी इसमें आपको पूरे में से पूरे नंबर मिल जाएंगे। फिर आपके नेक्स्ट है imagine that you are Amisha Thingla from Bathinda, write letter to your friends telling him about the palace you have visited recently. आपकी दोस्त को जो पत्र लिखना है कि आपने जो लास्ट समय में जो कौन-कौन से दर्शन, कौन-कौन सी चीज़ें देखी हैं, तो ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे देख लेनी है। फिर you are Kailash reading government senior secondary Hanspur, your father has been transfer to Jaipur, write an application to your headmaster requesting him to issue the you your transfer certificate. तो टीसी का आपको एप्लीकेशन यहाँ पे लिखना है। तो ये आपके टीसी का एप्लीकेशन आपको याद कर लेना ऐसे। तो यहाँ पर लिखना आपको अपना एड्रेस, सबसे पहले आप ऊपर लिखेंगे अपना एड्रेस। एड्रेस लिखने के बाद में आपको लिखना है डेट, ठीक है, डेट लिखेंगे। फिर आपको लिखनी है the principal government secondary school Hanspur. Subject लिखेंगे for issuing transfer certificate, TC का आपको एप्लीकेशन लिखना है। तो sir with due respect I beg to say that I am a student of you class eighth, my father work in a government bank, या फिर आप यूँ भी लिख सकते हैं my father is a teacher in government school, he has been transferred to Jaipur, उनका ट्रांसफर जयपुर हो गया है। The whole family will shift there, पूरी फैमिली वहाँ पे शिफ्ट हो रही है। I have to take admission in government school, मैं सर वहाँ पे जो गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन लेना चाहता हूँ। I need my transfer certificate to get admission, admission लेने के लिए मुझे टीसी की आवश्यकता है। Kindly issue me my TC, तो इस प्रकार से लिख के और थिंकिंग यू करना है, यूअर्स ओबीडिएंटली नाम लिखना और क्लास लिखनी है। ये टीसी का एप्लीकेशन आपको अच्छे से तैयार कर लेना है। या फिर इसके अथवा में ऊपर जो लेटर पूछा था कि आपने लास्ट रिसेंटली कौन-कौन से जो दर्शन, जो स्थान विजिट किए वो वाला, तो ये आपको विजिट करने वाला जो है ये आपको यहाँ से देख लेना है। एक आपके अपने दोस्त को बर्थडे पर इनवाइट करना है तो उसके लिए ये लेटर देख लेते हैं आप। इसमें लेटर में आपको पहले एड्रेस लिखना है, यहाँ पे अपनी डेट लिखनी है, फिर आपको लिखना है अपने दोस्त का नाम, डियर करके दोस्त का नाम लिखना है। फिर you will be glad to know that my birthday will be celebrate on, इतनी देर डेट को आपको अपना बर्थडे सेलिब्रेट करना है। There will be a party at six P M, छः बजे आपकी पार्टी रखी गई है। I invite to you attend this party, मैं तुमको इस पार्टी को अटेंड करने के लिए इन्वाइट करता हूँ। Other friends are also coming on that, दूसरे दोस्त भी आ रहे हैं, प्लीज़ डू कम, तुम्हें भी आना है। इफ़ डू नॉट कम, यानी कि तुम नहीं आओगे तो आई विल मिस यू, मैं तुम्हें मिस करूँगा। और फिर इस प्रकार से with love yours loving friends नाम लिख लेना है और ये वाला आपको लेटर पूरा हो गया। एक आपकी एप्लीकेशन है कि तुम्हारी जो योर मदर इज़ इल, आपकी मम्मी बीमार है या फिर आपकी दादी बीमार है, वो वाली जो कहानी है वो वाला इसमें आप बता सकते हैं कि to the headmaster government upper primary school Alwar, respectfully I beg to say that my mother is ill, और वो वाला जो आया था अपनी माँ दादी जो घर पे अकेली है वो वाला भी इसमें आप लिख सकते हैं। I have to look after her and other work so I can not come to school, kindly grant me leave for three seven days, date डाल देनी है। फिर यूअर्स ओबीडिएंटली करके आपको ये थिंकिंग यू करके डेट वगैरह डाल देनी है। फिर आपके 10 नंबर का पूछा जाएगा एक पैराग्राफ, एक तो पैराग्राफ लिखना आपको, या फिर आप लिख सकते हैं एक स्टोरी। क्या लिख सकते हैं आप इसमें, स्टोरी लिख सकते हैं। तो पैराग्राफ भी याद कर लेना, कुछ आपको स्टोरी भी याद कर लेनी। दो तीन तो आपको पैराग्राफ याद कर लेना है। पैराग्राफ कौन कौन से याद करने हैं, एक तो माई विलेज पे याद करना है, एक आपको माई स्कूल पे याद कर लेना है, माई स्कूल पे, एक माई फेवरेट टीचर पे, एक माई बेस्ट फ्रेंड पे, ठीक है। ये कुछ पैराग्राफ है जो आप अच्छे से याद कर लेना। माई फेवरेट टीचर पे, माई क्लास टीचर पे, माई प्रिंसिपल पे, ये एक ही होते हैं, सबको अच्छे से याद कर लेना। माई स्कूल पे भी आप जो 10 लाइनें याद कर लेना, इसमें से आप 10 में से 10 नंबर पक्के हो जाएंगे।
और तो ये इस प्रकार से आपको अपने पैराग्राफ बताना है 10 नंबर का, या फिर आपको स्टोरी याद कर लेनी। स्टोरी कौन कौन सी याद करनी है? स्टोरी एक तो आपको वो एलिफेंट और टेलर वाली याद कर लेनी है, एक आपको माउस, माउस एंड लोयन वाली याद कर लेनी है, एक आपको हंग्री फॉक्स की याद कर लेनी है, फॉक्स वाली, एक आपको आ, वो एक तो माउस की है, एक आपके एलिफेंट वाली है, एक आपके फॉक्स वाली है। कुछ स्टोरी मैं आपको और बता रहा हूँ जो कि पिछले प्रश्न पत्र में आई हुई है, उनको देख लेते हैं। तो ये 2019 में तो आपकी ये एलिफेंट और टेलर वाली आई थी जो कि बार बार पूछी जाती हैं, और इसमें माई विलेज पे आपके जो पैराग्राफ पूछा गया था। और ये वाला पेपर जो है वो आपके 2018 का पेपर, 2018 के पेपर में आपसे पैराग्राफ पूछा गया था। इसमें माई स्कूल पे, माई स्कूल पे आपको 70 वर्ड में आपको पैराग्राफ पूछा गया था। और एप्लीकेशन जो पूछी गई थी लोयन एंड माउस वाली पूछी गई थी। दोनों एप्लीकेशन आपको अच्छे से याद कर लेनी है, टेलर एंड एलिफेंट वाली भी और लोयन एंड माउस वाली भी। और मैं आपको ये अलग से वीडियो में भी बता दूंगा कि ये स्पेलिंग, ये जो आपको स्टोरी है वो किस प्रकार से आपको लिखनी है। फिर ये आया आपके पैराग्राफ माई फैमिली पे। इसमें पैराग्राफ जो पूछा गया है वो माई फैमिली के ऊपर आपको पैराग्राफ पूछा गया है। तो माई फैमिली के ऊपर आपको पैराग्राफ लिखना है। ये 2020 में आया था माई फैमिली के ऊपर। या फिर आपको स्टोरी लिखनी है हंग्री फॉक्स वाली, ठीक है, वो भूखे लोमड़ी वाली कहानी लिखनी है, अंगूर वाली कहानी। तो ये कहानियाँ दो तीन तो आपको चार, कम से कम पाँच तो आपको स्टोरी याद कर लेनी है और तीन चार आपको पैराग्राफ याद कर लेने हैं। दोनों में से कोई न कोई तो एक आपके आराम से मिल जाएंगे और 10 में से 10 नंबर आप जो पक्के कर लेंगे। फिर आपके ये पैराग्राफ लिखना है एजुकेशनल टूर का, लास्ट अपने एजुकेशनल टूर में क्या क्या देखा वो वाला बताना है। या फिर एक लोयन एंड ये वाला माउस वाली वापस आगे देखो, ये 2017 में आई थी लोयन एंड माउस वाली, 2017 में वापस रिपीट हुई थी। तो कहानियाँ ये कि रिपीट होती है बार बार, इनको आपको अच्छी प्रकार से तैयार कर लेना है। तो एक तो पैराग्राफ याद कर लेना आपको माई बेस्ट फ्रेंड पे, ये माई बेस्ट फ्रेंड पे मैंने करवा रखा, पिछले वीडियो में आपने देख लिया होगा। तो एक तो माई बेस्ट फ्रेंड पे आपको पैराग्राफ याद कर लेना है और एक आपको स्टोरी वो जो उसके चार दोस्त वाली, चार किसान के चार बेटे वाली कहानी है, वो वाली कहानी आपको याद हो तो कर लेना, नहीं तो आपको वो सिंपल सिंपल वाली याद कर लेना। A visit to a zoo वाली भी आपको पैराग्राफ याद कर सकते हैं, या फिर इसके अथवा में आपके दे रखी है ऑनेस्ट वुड कटर वाली, तो ये वाली जो स्टोरी है वो भी आप जो अच्छे से याद कर सकते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है माई फेवरेट टीचर, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है माई फेवरेट टीचर है, तो ये आप जो अच्छे से इसको याद कर लेना। और ये एलिफेंट एंड टेलर वाली तो मैंने आपको कितनी बार करवा रखी है, ये तो आप अच्छी प्रकार से याद कर ही लेना, बहुत बार जो पूछी हुई है और हर बार जो पूछी जाती है। और पिकनिक वाली याद करो तो पिकनिक वाली भी याद कर लेना, वैसे इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं पिकनिक वाली तो। तो ये एलिफेंट एंड टेलर वाले देख लेते हैं इसको। Once upon a time there was elephant, एक बार एक हाथी था, वो बहुत, वो रोजाना जो एक पानी पीने के लिए झील पर जाया करता था। He went daily to a lake to drink water. He passed, वो एक गुजरता था कहाँ से, एक टेलर की दुकान से। The tailor gave it something to eat daily, उसको प्रतिदिन कुछ खाने के लिए देता था। The elephant was very happy, जो हाथी था बहुत ही खुश था दर्जी से, टेलर से। One day the tailor was did not give anything, एक दिन उसने उसको खाने को कुछ नहीं दिया। He picked a needle on his tongue, उसकी सूंड में उसने सुई वो चुभो दी थी, ठीक है, नीडल चुभो दी थी। The elephant was very angry, elephant बहुत ही गुस्सा हुआ। It went to the lake, वह लेक पे गया। It drank water, उसने पानी पिया। It filled it its trunk with dirty water. The elephant came the shop, वो दर्जी की दुकान पर वापस आया हाथी। And it threw the dirty water, उसने पानी को फेंका, गंदे पानी को, इनटू द शॉप, दुकान में। The clothes in the shops become dirty, जो दुकान की जो कपड़े थे वो बहुत ही गंदे हो गए। The tailor was punished, उसको जो वहाँ पे सज़ा मिल गई। It was he was very sad, वो बहुत ही दुखी था। इसमें मॉरल क्या है, टिट फॉर टेट। और इसका जो आपको इसमें इसमें हेडिंग करनी है, एलिफेंट एंड द टेलर। एक ये हंग्री फॉक्स वाली देख लेते कहानी, hungry fox and the grapes, अंगूर और फॉक्स वाली कहानी। एक बार एक लोमड़ी थी, तो once there was a fox, एक दिन वह बहुत भूखी थी, तो one day it was very hungry, तो उसने भोजन की तलाश में इधर उधर घूमी वो, तो it went here and there in search of food. It went to a vineyard, उसके अंगूर का जो बगीचा था उसमें गई। It's a bunch of ripe grapes, उसने जो अंगूर का बहुत बड़ा गुच्छा देखा। It was happy, बहुत ही खुश हुई। It wanted to eat them, वो उनको खाना चाहती थी। But the bunch was high, लेकिन वो गुच्छा था बहुत ही ऊंचा था। द गुच्छा वाज वेरी ऊंचा। The fox could not reach it, वहाँ नहीं जा पाई। It jumped at again and again, वो बार बार जो कूदने लगी। It was tired, वह थक गई। It could not catch them, वो उनको नहीं पकड़ सकी। It said, उसने कहा, it said, उसने कहा, the grapes are sour, जो अंगूर है वो खट्टे हैं। It was very sad, it went away, वह वहाँ से दुखी हुई और वहाँ से चली गई। तो ये वाली जो कहानी वो भी आपको अच्छे से याद। तो अब हम उन विद्यार्थियों के नाम लेते हैं जो कि हर वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं, प्रश्नों के उत्तर देते हैं और आप बहुत ही शानदार स्टूडेंट हैं और बहुत ही बढ़िया मेहनत करते हैं ताकि आप जो अपनी परीक्षा में अच्छे नंबर ला सकें। तो ये है अपनी एट्थ क्लास के राइजिंग स्टार जो है, जो आपको इनको मैंने नाम दिया है राइजिंग स्टार। ये उभरते हुए सितारे हैं, चमकते हुए सितारे हैं जो कि हर वीडियो के नीचे आपको कमेंट मिलेंगे इनके। कौन कौन वो विद्यार्थी हैं उनका नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। एक तो है अपने सुमित्रा नायक हैं जो कि चूरू से हैं, सुमित्रा नायक चूरू से। और फिर तारिक खान अलवर से हैं, और दादीच, ये चिराग दादीच हैं जो कि राजसमंद से हैं, सचिन शर्मा हैं, उषा ठक्कर ये फ्रॉम गंगानगर से हैं, और तरुण राव ब्यावर से हैं, शोभा राम हैं, इसके अलावा दिलखुश गुर्जर हैं, गोपाल राम गेमिंग हैं। इसके अलावा नाम देते हैं हम इसमें कनक दिलराज दिलखुश गुर्जर का और कनक पंवार का जो कि ब्यावर से हैं, हर्ष बेनीवाल हैं, परसराम सांचौर से हैं, हेमंत हैं एफ एफ फ्री फायर, और मीना गुर्जर हैं, चरणजीत सिंह हैं, कोमल कंवर हैं, भाविका नीनामा है बांसवाड़ा से, लक्ष्मण कुमार हैं, आरती वर्मा है, नरेंद्र परिवार है, और अंकेश पांचाल है, महेंद्र मेघवाल हैं, श्रवण कुमार, बजरंग लोहिया, रमेश चंद्र प्रजापत, अजय पाल सिंह भाटी, रामकरण यादव, आयुष बालोटिया, श्रवण चौधरी, बी एल जाट, अजय सैनी, देव कुमावत, रीना, राजेंद्र कुमावत, लक्ष्य सिंह, सुखदेव भाटी, संजू कोटपुतली, अशोक गोदारा, मोहम्मद हुसैन, हेमंत, महावीर सिंह, निमोफेंस, जसवंत सिंह। इसके अलावा फिर आपको इसमें नाम देख लेते हैं। निमोफेंस से जसवंत सिंह है, सचिन कुंडला हैं, प्रकाश माली है चित्तौड़गढ़ से हैं, पलक धाकड़ हैं, दिनेश चौधरी हैं, विके गुजर बिशनपुरा, कोमल कंवर, मुकेश सिंह राव, धर्मेश शर्मा है, शंकरलाल नाथ हैं, बाबूलाल मीणा हैं, राम कुंवर दुकिया नागौर से, नरपत सिंह हैं चौहान। इसके अलावा लक्की राम हैं, शैतान सिंह हैं, हिमांशु जानी, डी के इलेक्ट्रिकल्स हैं और दिलराज मीणा हैं, हेमंत हैं, इमरान खान हैं, विक्की हैं, संगीता, अंकित गुजर, मोतीराम चौधरी, अनिता यादव और इसके बाद में है फिर आपके हैं दलपत सिंह हैं, सुरेश बरवड़ हैं, सचिन कुंडला हैं। इनके अलावा अपने और नए स्टूडेंट भी जुड़े हैं जो आपने वीडियो शेयर किया उसके द्वारा। उर्मिला सुतार हैं, इन्होंने भी वीडियो कमेंट किए हैं और राजल चौधरी हैं, मुकेश सालोटिया हैं, दुगरा राम जाट हैं, पवन साहू, ओडोपस हैं, इसमें महादेव बिश्नोई हैं, रोहित हैं, अमरजीत सिंह, लाली नायक, ललित परिहार, रतन राजावत, हेमराज नागर, सीताराम सैनी, सुलोचना देवी, जस्सू सिंह, मीना चैनल, परमेश परिहार, द्रौपदी जाट, अंकित जाट। इसके अलावा है धीरज कुंवर और देवीलाल, निकिता, सुमेर बिश्नोई, गगनदीप कौर और धर्मेश। ये वो तमाम विद्यार्थी हैं जिनके वीडियो के नीचे आपको कमेंट मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपने इस वीडियो के नीचे भी जो प्रश्न पूछे हैं उनके कमेंट किए होंगे और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। मिलेंगे आपको अगले वीडियो में आपके और भी इस प्रकार के इंपॉर्टेंट पेपर के साथ में। कैसा लगा है वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना और इस वीडियो को सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना। तो जल्दी मिलेंगे आपको अगले वीडियो में। ऐप को डाउनलोड कर लेना, इसकी पीडीएफ वगैरह आपके ऊपर मिल जाएगी और व्हाट्सअप ग्रुप को ज्वाइन कर लेना।